गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं perfection IAS का सेट नंबर फोर। तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोज़ लाइक करें एवं बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आने वाले सभी वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का पहला प्रश्न है, मीठापन के लिए मानव जिह्वा का संवेदनशील भाग कौन सा होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, नोक पे यानी टिप पे। अगर हम मानव जिह्वा की बात देखें तो ये अगर मानव जिह्वा है तो इसका जो पीछे वाला पार्ट होता है ये, तो ये तीखेपन या कड़वापन के लिए जिम्मेदार होता है। और इसके ठीक एकदम नोक पे जीभ के यह जो होता है यह मीठापन के लिए जिम्मेदार होता है। और टिप से एकदम सटे हुए पीछे में दोनों तरफ भाग, यह दोनों नमकीन के लिए जिम्मेदार होता है। और ठीक इसके बाद जो जीभ पे दोनों साइड भाग होते हैं दाहिने और बाएं तरफ, यह दोनों खट्टेपन के लिए जिम्मेवार होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक वास्तविक फल नहीं है? तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि वास्तविक फल वह फल होता है जो आ, फूल के निषेचित अंडाशय से बनता है। तो इसमें केला और आम यह दो ऐसे हैं जो फूल के निषेचित अंडाशय के द्वारा निर्माण इनका नहीं होता है, तो यह एक अवास्तविक फल है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ई, एक से अधिक। नेक्स्ट है, हींग के पौधे के भाग से, हींग पौधे के किस भाग से निकाली जाती है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, जड़ से। और आपको बता दूं कि हींग के लिए भारत में पहली बार खेती जो वह हिमाचल प्रदेश के पालमपुर में शुरुआत की गई है। नेक्स्ट है, ओट्स यानी जई जो होते हैं वो पौष्टिक होते हैं किस चीज में? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ई, क्योंकि ओट्स जो में ये सारे चीज जो है वो भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, कौन सा अंग बहिस्रावी ग्रंथि और अंतःस्रावी ग्रंथि दोनों के रूप में कार्य करता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, अग्नाशय, क्योंकि अग्नाशय और यकृत दोनों जो है वो बहिस्रावी और अंतःस्रावी ग्रंथियों के रूप में काम करते हैं। अगर बहिस्रावी ग्रंथि के रूप में बात करें तो ये उत्पादों एवं पित्त और अग्नाशी रस को नलिकाओं की एक श्रृंखला के माध्यम से जठरांत्र संबंधी मार्ग में स्रावित करती है और अंतःस्रावी ग्रंथि के रूप में वे अन्य पदार्थों को सीधे रक्त प्रवाह में स्रावित करती है।
अगला प्रश्न है, नर यौन हार्मोन कौ, कौन सा है इसमें से? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी टेस्टोस्टेरोन। टेस्टोस्टेरोन जो है वो प्रमुख नर यौन हार्मोन है। यह एक आदमी के प्राथमिक और गौण यौन विशेषताओं को विकसित करने के लिए कार्य करता है। प्रमुख यौन विशेषताओं में शामिल है वयस्क पुरुषों में लिंग एवं वृषण का आकार। टेस्टोस्टेरोन पुरुष जननांगों के विकास के लिए जिम्मेदार होते हैं। नेक्स्ट है, पालक एक उत्कृष्ट स्रोत है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ई, क्योंकि पालक में विटामिन ए, के, लौह तत्व, मैंगनीज इत्यादि सभी पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, सोने जागने के चक्र के लिए निम्न में से कौन सी ग्रंथि उत्तरदायी होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, पीनियल। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा भंडारण हार्मोन है? वसा भंडारण हार्मोन है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, इंसुलिन। इंसुलिन भी शरीर के मुख्य वसा भंडारण हार्मोन है। यह वसा कोशिकाओं को वसा जमा करने के लिए कहता है और संग्रहित वसा को टूटने से रोकता है। जब कोशिकाएं इंसुलिन प्रतिरोधी होती है तो रक्त शर्करा और इंसुलिन दोनों का स्तर काफी बढ़ जाता है। नेक्स्ट है, कौन सा हार्मोन तनाव की स्थिति में प्राकृतिक अलार्म सिस्टम के रूप में कार्य करता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, कॉर्टिसोल। कॉर्टिसोल रक्त प्रवाह में शर्करा को बढ़ाता है, आपके मस्तिष्क में ग्लूकोज के उपयोग को बढ़ाता है और ऊतकों की मरम्मत करने वाले पदार्थों की उपलब्धता को बढ़ाता है। कोर्टिसोल उन कार्यों पर भी अंकुश लगाता है जो किसी घटना के लिए स्वचालित शारीरिक प्रक्रिया की स्थिति में गैर जरूरी या हानिकारक होंगे। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन वसा में घुलनशील विटामिन है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ई, क्योंकि विटामिन जो है वो या तो वसा में घुलनशील होते हैं जैसे विटामिन ए, डी, ई, के, और या पानी में घुलनशील होते हैं जैसे विटामिन बी और सी। यह दो रूप में यह वर्गीकृत किए जाते हैं। और दो समूहों के बीच यह अंतर बहुत महत्वपूर्ण है। यह निर्धारित करता है कि प्रत्येक विटामिन शरीर के भीतर कैसे कार्य करता है। तो इसलिए जो विकल्प ए और बी यानी विटामिन ए और विटामिन डी यह दोनों सही है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ई, एक से अधिक। नेक्स्ट है, भारतीय आंवला किसका भरपूर स्रोत होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, विटामिन सी का। और इसके अलावा जो है वो फिनोल, आहार फाइबर, एंटीऑक्सीडेंट में भी इनमें अधिक, अधिकता पाई जाती है। नेक्स्ट है, ग्रेगोर मेंडल ने अनुवांशिकता के सिद्धांत की स्थापना की थी किस पे? तो इन्होंने मटर पे प्रयोग करके अनुवांशिकता के सिद्धांत का प्रयोग किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिकित्सा विज्ञान की वह शाखा जो संक्रामक बीमारी एवं उसके कारकों, कारणों का अध्ययन करती है उसे क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, महामारी विज्ञान।
तो महामारी विज्ञान में हम लोग इसी बात का अध्ययन करते हैं कि लोगों को विभिन्न समूहों में कितनी बार बीमारियां होती है और क्यों होती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे आत्मघाती थैली भी कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा lysosome, option B. Lysosome cytoplasm के समान के रूप में वितरित सरल छोटे गोलाकार थैली जैसी संरचनाएं होती है। लाइसोसोम को कोशिका के आत्मघाती थैली के रूप में जाना जाता है क्योंकि उनमें लिटिक एंजाइम होते हैं जो कोशिकाओं और अवांछित पदार्थों को पचाने में सक्षम होते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन डीएनए के चार क्षारकों में से एक नहीं है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी यूरेसिल। तो डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, जिसे हम लोग डीएनए दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाओं से बना एक अणु है जो सभी ज्ञात जीवों और कई वायरस के विकास, कामकाज, वृद्धि और प्रजनन के लिए आनुवंशिक निर्देशों को लेकर एक द्विकुंडल बनाने के लिए एक दूसरे के चारों ओर कुंडल बनाता है। डीएनए में चार न्यूक्लियोटाइड या क्षारक होते हैं, एडेनिन, साइटोसिन, ग्वानिन और थाइमिन। अगला प्रश्न है, ऑर्निथोफिलस फूलों में परागकण का अभिकर्मक होता है। तो इसका राइट आंसर होगा पक्षियां। ऑर्निथोफिलस पौधे ऐसे पौधे होते हैं जिनमें पक्षियों के माध्यम से फूलों का परागकण होता है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन से कौन पौधों में अंकुरण में सहायक होते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी जिब्रेलिन। जिब्रेलिन जो है तो वो होता है अंकुर, बीजों को अंकुरण में मदद करता है और फूल खिलने में मदद करता है। नेक्स्ट है, कुछ लोगों में समय पर रक्त का थक्का नहीं बन पाता है, वे पीड़ित होते हैं किससे? तो वो पीड़ित होते हैं ऑप्शन सी हीमोफीलिया से, पैतृक रक्त स्राव से। हीमोफीलिया एक जीन में उत्परिवर्तन या परिवर्तन के कारण होता है जो रक्त का थक्का बनाने के लिए आवश्यक क्लॉटिंग फैक्टर प्रोटीन बनाने के लिए निर्देश प्रदान करता है। यह परिवर्तन या उत्परिवर्तन क्लॉटिंग प्रोटीन को पूरी तरह गायब या ठीक से काम करने या होने से रोक सकता है। ये जीन एक्स गुणसूत्र पर स्थित होते हैं। नेक्स्ट है, श्वेत रक्त कणिकाओं को और क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी ल्यूकोसाइट्स। श्वेत रक्त कोशिकाओं को ल्यूकोसाइट्स भी कहा जाता है। वे आपको बीमारी और रोग से बचाते हैं। श्वेत रक्त कोशिकाओं को अपनी प्रतिरक्षा कोशिकाओं के रूप में समझा जा सकता है क्योंकि वे हमेशा लड़ते रहते हैं। वे वायरस, बैक्टीरिया और अन्य अनजान जीवाणुओं से लड़ने के लिए आपके रक्त प्रवाह से प्रवाहित होते हैं, जिससे आपके स्वास्थ्य के लिए खतरा है।
नेक्स्ट है, फेफड़ों की क्रियात्मक इकाई क्या कहलाती है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी एल्वियोली। एल्वियोली फेफड़े की कार्यात्मक इकाइयां हैं और वे गैसीय विनिमय के लिए स्थान प्रदान करती है। नेक्स्ट है, पित्त रस निम्नलिखित में से किस अंग द्वारा स्रावित होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी यकृत के द्वारा। यकृत छोटी आंत में वसा को पायसीकरण करने के लिए पित्त स्रावित करता है। यकृत शरीर के सबसे बड़े अंगों में से एक है और यह लगातार पित्त का उत्पादन करता है। यह पीले भूरे रंग का तरल पदार्थ ग्रहणी में वसा को पायसीकरण करके रासायनिक पाचन में सहायता करता है। नेक्स्ट है, अंधला अंधनाल ये निम्न में से किसका भाग है? तो यह जो है वह बड़ी आंत का भाग है। बड़ी आंत का वह भाग जो प्रतीकात्मक सूक्ष्म जीवों की मेजबानी करता है और, और बड़ी हाथ में आंत में बृहदांत्र, मलाशय, गुदानाल होती है। बड़ी आंत की दीवार में उसी प्रकार के ऊतक होते हैं जो पाचन तंत्र के अन्य भागों में पाए जाते हैं, लेकिन इनमें कुछ विशिष्ट विशेषताएं होती है। नेक्स्ट है, विल्सन रोग किसकी अधिकता के कारण होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी तांबा के कारण। तांबा की अधिकता के कारण विल्सन रोग बीमारी होती है और यह एक अनुवांशिक विकार है जिसमें शरीर में अतिरिक्त तांबे का निर्माण होता है। नेक्स्ट है, टीकाकरण का जनक किसे माना जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी एडवर्ड जेनर ने। इन्होंने सत्रह सौ छियानवे ईस्वी में काउपॉक्स के नाम से जानी जाने वाली वेरियोलेट वैक्सीन के अपनी परीक्षण में इसका इस्तेमाल किया था, जिन्होंने इसे चेचक के खिलाफ चेचक के सुरक्षात्मक प्रभाव का वर्णन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमीनो अम्ल निम्न में से किस मुख्य का मुख्य किसका मुख्य अवयव है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी प्रोटीन का। अमीनो अम्ल महत्वपूर्ण जैव अणुओं का एक वर्ग है जिसमें दोनों अमीनो समूह कार्बोक्सिलेट समूह और अमीनो समूह, यह दोनों एक साइड चेन होते हैं। हालांकि सैकड़ों अलग अलग साइड चेन वाले अमीनो अम्ल की पहचान या संश्लेषण किया गया है। केवल 20 अमीनो अम्ल प्रोटीन के सामान्य बिल्डिंग ब्लॉक है। नेक्स्ट है, स्फिग्मोमैनोमीटर का प्रयोग निम्न में से किसको मापने के लिए किया जाता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी रक्तचाप को मापने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो विटामिन डी अगर हम देखें तो विटामिन डी का अच्छा स्रोत होता है मछली, जो ओमेगा थ्री वसामय अम्ल और विटामिन डी जैसे तत्वों से युक्त होता है मछली। विटामिन ए, विटामिन ए जो है वह गाजर में पाए जाते हैं और आयरन जो है वो मीट और पालक में पाए जाते हैं, लेकिन विटामिन सी में कॉड विटामिन सी जो है वो कॉड लीवर ऑयल में न पाए जाते हैं। तो इसके लिए विटामिन सी के हम लोग जानते हैं कि सबसे अच्छे स्रोत कौन से हैं, जो भी नींबू वगैरह ये सब। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, निम्न में से किस विटामिन को थायमीन के नाम से जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा option A, vitamin B one. B one जो है वो कई खाद्य पदार्थों में पाया जाता है, जिनमें खमीर, अनाज, बीन्स, मेवा एवं मांस, मछली आदि शामिल है। नेक्स्ट, विटामिन रेटिनॉल की कमी से कौन सा रोग होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, रतौंधी। विटामिन ए की कमी से बच्चों में अंधापन, त्वचा रोग और विकास मंदता हो सकती है। और जो बेरी बेरी या विटामिन बी की कमी से होती है। उसके अलावा पेलाग्रा एक ऐसी बीमारी होती है जो किसी व्यक्ति को पर्याप्त नियासिन यानी बी कॉम्प्लेक्स विटामिन में से एक होते हैं, या टिट्रोफैन एक अमीनो एसिड है, ये नहीं मिलता है तब होता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। तो निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित है? तो अगर हम टेकोफेरॉल को देखेंगे तो इसमें विटामिन ई पाए जाते हैं, यह सही है। फिर फाइलोक्विनोन, यह विटामिन के को बोला जाता है, लेकिन यह विटामिन बी दिया गया है, तो ये राइट आंसर है। Folic acid, folic acid vitamin B nine, यह भी गलत है। और बायोटीन जो होता है वह विटामिन बी सेवन, तो यह भी गलत है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, यह सही सुमेलित है। नेक्स्ट, निम्न में से किस विटामिन को नियासिन के नाम से जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा option C, vitamin B three को। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन शरीर में संचित नहीं किया जा सकता है? तो इसका राइट आंसर होगा option E, okay, B complex vitamin और विटामिन सी जल में घुलनशील विटामिन है जो शरीर में जमा नहीं होते हैं और हर दिन इनका सेवन करना चाहिए। खाद्य भंडारण और तैयारी के दौरान ये विटामिनों आसानी से नष्ट या समाप्त हो सकता है। नेक्स्ट है, मानव शरीर में विटामिन डी संग्रहित होता है, तो यह संग्रहित होता है वसामय ऊतक में। विटामिन डी आहार से प्राप्त होता है, जिसमें वसा युक्त मछली मुख्य स्रोत होती है, या यूवीबी एक्सपोजर के बाद त्वचा में उत्पादन से प्राप्त होता है। इसकी उत्पत्ति के बावजूद परिसंचरण में प्रवेश करने वाला विटामिन डी या तो यकृत में ट्वेंटी फाइव हाइड्रोक्सी विटामिन डी में हाइड्रोक्सिलेटेड होता है या मुख्य रूप से वसा ऊतक में संग्रहित होता है। नेक्स्ट है, किस प्रकार के ऊतक शरीर के विभिन्न भागों को एकीकृत करते हैं और अंगों को सहारा और सुरक्षा प्रदान करते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, संयोजी ऊतक। और जो पेशीय ऊतक होते हैं वो शरीर को चलने में मदद करते हैं, तंत्रिका ऊतक सूचना का प्रसार आदि में मदद करते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन भूख को नियंत्रित करने के लिए उत्तरदायी है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, घ्रेलिन। भूख बढ़ाने वाला घ्रेलिन जो है वह मुख्य रूप से आमाशय में स्रावित होता है और माना जाता है कि यह मस्तिष्क को भूख का संकेत देता है। नेक्स्ट है, डीएनए संरचना होता है कैसा? तो डीएनए का संरचना होता है द्विरज्जुकीय कुंडली द्वारा जैसा। तो डीएनए या फिर आ, इसको बोलते हैं हम लोग डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। यह मनुष्यों और लगभग सभी जीवों में वंशानुगत पदार्थ होते हैं। किसी व्यक्ति के शरीर की लगभग हर कोशिका का डीएनए जो होता है वो एक जैसा होता है। अगला प्रश्न है, मानव में गुणसूत्रों के कितने जोड़े होते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, कुल तेईस जोड़े होते हैं। मनुष्यों में कुल छियालीस होते हैं, प्रत्येक कोशिका में सामान्यतः तेईस जोड़े गुणसूत्र होते हैं। इनमें से बाईस जोड़े जिन्हें ऑटोसोम कहा जाता है पुरुषों और महिलाओं दोनों में समान दिखते हैं, लेकिन तेईसवीं जोड़ी जो यौन क्रोमोसोम और पुरुषों और महिलाओं के बीच भिन्न होती है। अगला प्रश्न है, द्राक्षा कृषि यानी विटीकल्चर क्या है? तो यह जो है एक अंगूर उगाने का विज्ञान होता है। अगर हम बात करें रेशम कीट पालन का तो उसे सेरीकल्चर हम लोग कहते हैं। नेक्स्ट है, मानव शरीर का सामान्य रक्तचाप कितना होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, एक सौ बीस बटे अस्सी। फिर सामान्य से तेज नाड़ी या हृदय गति के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? तो इसके लिए हम लोग क्षिप्र हृदयता यानी कि टैकीकार्डिया का प्रयोग करते हैं।
अगला प्रश्न है, सामान्य नाड़ी या हृदय गति से धीमी गति के लिए किस शब्द का इस्तेमाल किया जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी ब्रेडिकार्डिया। इसके बाद नेक्स्ट है, ग्लोसाइटिस रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? तो ग्लोसाइटिस रोग शरीर के जीवा को प्रभावित करता है। यह जीवा, जो जीभ हमारा होता है, उसमें सूजन, रंग में परिवर्तन और सतह पर एक अलग रूप से विकसित करने के कारण होती है। नेक्स्ट है, पशुओं के जीवाणु रोगों में से कौन सा है जो मनुष्यों में संचरणीय होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ई, क्योंकि जानवरों में बैक्टीरियल जूनोटिक रोग है एंथ्रेक्स, ब्रुसेलोसिस, गोजातीय तपेदिक, listeriosis, salmonellosis, leptospirosis, cat scratch रोग और साइटाकोसिस। मनुष्य में सबसे अधिक पीड़ित जूनोटिक संक्रमण जानवरों के काटने या खरोंच के माध्यम से फैलता है। जैसे दाद, त्वचा और नाखूनों का एक सामान्य संक्रमण है जो कवक अथवा फंगस के कारण होता है। तो अगर हम देखें तो विकल्प ए, बी और सी यह तीनों सही है, तो इसलिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ई, एक से अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लार में निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम मौजूद होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, टायलिन। लार में एंजाइम अमाइलेज होता है जिसे टायलिन भी कहा जाता है, जो स्टार्च को माल्टोज और डेक्सट्रिन जैसे सरल शर्करा में तोड़ने में सक्षम होता है, जिसे आगे छोटी आंत में तोड़ा जा सकता है। नेक्स्ट है, भोजन का पाचन प्रारंभ होता है कहाँ से? तो अगर <coughs> भोजन का प्रारंभ तो सबसे पहले मुख्य गुहा से ही प्रारंभ हो जाता है। पाचन मुख में शुरू होता है। भोजन को दांतों द्वारा तोड़ा जाता है और इसे निगलने में आसान बनाने के लिए लार से सिक्त किया जा सक जाता है। लार में एक विशेष रसायन भी होता है जिसे एंजाइम कहा जाता, जाता है, जो कार्बोहाइड्रेट को शर्करा में तोड़ना शुरू कर देता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन पुष्प के नर प्रजनन अंग होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, पुंकेसर। एक पौधे के प्रजनन भाग के रूप में एक फूल की में पुंकेसर जो नर का फूल, नर फूल भाग होता है, और या स्त्री केसर जो मादा फूल भाग होता है, या दोनों साथ ही बाह्य भाग पंखुड़ी और मधुरस ग्रंथियां जैसे सहायक भाग होते हैं। पुंकेसर जो है वो पुरुष प्रजनन अंग है। इसमें एक पराग कोश जो एंथेर होता है और एक लंबा सहायक तंतु होता है।
अगला प्रश्न है, मस्तिष्क का दूसरा सबसे बड़ा भाग कौन सा होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी सेरिबेलम, अनुमस्तिष्क। मस्तिष्क का दूसरा सबसे बड़ा भाग सेरिबेलम होता है। सेरिबेलम का जो एक प्रमुख कार्य है वह यह है कि ये मांसपेशीय मांसपेशी समूहों के समय और बल का समन्वय करना है ताकि द्रव्य, अंग या शरीर की गति उत्पन्न हो सके। पेशीय अधिगम सेरिबेलम पेशीय अधिगम के लिए महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन मानव में श्वेत या पसीना का घटक है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ई, क्योंकि मानव <coughs> जो में जो पसीना आता है वह श्वेत, स्पष्ट, गंधहीन और इसमें 99, 98 टू 99 परसेंट जल होता है। इसमें NaCl, वसामय अम्ल, लैक्टिक अम्ल, साइट्रिक अम्ल, एस्कॉर्बिक अम्ल, अमीनो अम्ल, यूरिया और यूरिक एसिड भी होते हैं। तो कुल मिलाकर ए बी सी डी यह सब सही है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ई एक से अधिक। नेक्स्ट है, लाल रक्त कोशिकाओं का औसत जीवन होता है। तो लाल रक्त कोशिकाओं का औसत जीवन 120 दिनों का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव में रक्त में आरबीसी और डब्ल्यूबीसी इनका अनुपात कितना होता है? तो इनका अनुपात होता है 600 एच टू वन, यानी कि option A is the right answer. Next question, रक्त का जमाव एक एंजाइम द्वारा उत्प्रेरित होता है जिसे क्या कहा जाता है? तो इसे हम थ्रोम्बिन कहते हैं। रक्त का थक्का जमाने वाला प्रोटीन थ्रोम्बिन उत्पन्न करते हैं और एक एंजाइम जो फाइब्रिनोजेन को फाइब्रिन में परिवर्तित करता है और एक प्रतिक्रिया जो फाइब्रिन के थक्के के निर्माण की ओर ले जाती है। नेक्स्ट है, जन्म के बाद मां द्वारा उत्पादित और स्रावित पहला दूध क्या कहलाता है? तो इस पहले दूध को कहा जाता है कोलोस्ट्रम, और यह जो है नवजात शिशु में प्रतिरोधक क्षमता विकास करने में काफी मदद करता है। अगला प्रश्न है, कार्बोहाइड्रेट्स ऊतकों में जमा होते हैं। तो कार्बोहाइड्रेट्स जो हैं वो ग्लाइकोजन के रूप में ऊतकों में जमा होते हैं। जब हम कार्बोहाइड्रेट खाते हैं तो हमारा शरीर इसे ग्लूकोज नामक शर्करा के रूप में बदल देता है, जिसका उपयोग ऊर्जा के लिए किया जा सकता है। ग्लूकोज के बदले में ग्लाइकोजन में बदल जाता है, जो शर्करा का एक रूप है। इसे हमारी मांसपेशियों और यकृत द्वारा आसानी से संग्रहित किया जा सकता है। यह जानवरों और मनुष्यों में ग्लूकोज और कार्बोहाइड्रेट का प्रमुख भंडारण के रूप में कार्य करता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस तेल में लिनोलेइक अम्ल नहीं होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, नारियल तेल में।
लिनोलेइक अम्ल एक पॉली अनसेचुरेटेड आवश्यक वसामय अम्ल होता है जो ज्यादातर पौधों के तेल में पाया जाता है और यह नारियल तेल में नहीं होते हैं। अगला प्रश्न, दांतों और हड्डियों के निर्माण के लिए निम्न में से कौन सा तत्व आवश्यक है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ई, कि हड्डियों के निर्माण की प्रक्रिया के लिए calcium, protein, magnesium, phosphorus, vitamin D, potassium और फ्लोराइड जैसे पोषक तत्वों का पर्याप्त और निरंतर आपूर्ति की आवश्यकता होती है। तो इसलिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ई, एक से अधिक। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग प्रोटोजोआ के कारण होता है? तो इसका भी राइट आंसर होगा ऑप्शन ई, क्योंकि नींद की बीमारी जो है या स्लीपिंग सिकनेस और कालाजार प्रोटोजोआ के कारण होने वाले रोग हैं। उसके बाद तो इसलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन ई, एक से अधिक। अगला प्रश्न है, धनु स्तंभ यानी कि टेटनस और कुकुर खांसी पर्टुसिस रोग किसके कारण होते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, जीवाणु के कारण। टेटनस, डिप्थीरिया, कुकुर काली खांसी गंभीर जीवाणु संक्रमण है। टेटनस के कारण मांसपेशियों में दर्द होता है, आमतौर पर पूरे शरीर में, और इससे जबड़े का लॉकिंग हो सकता है। डिप्थीरिया जो है वो आमतौर पर नाक और गले को प्रभावित कर सकता है। अगला प्रश्न है, हड्डियों के ट्यूमर को इस रूप में भी जाना जाता है। तो हड्डियों के ट्यूमर को हम ऑस्टियोसार्कोमा कहते हैं और इसी को सामान्य रूप से हम लोग हड्डी का कैंसर भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, कोशिका का खोजकर्ता कौन है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, रॉबर्ट हुक। इन्होंने सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में कोशिका की खोज की थी। नेक्स्ट है, दुनिया की पहली टेस्ट ट्यूब बेबी का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, ब्रिटेन में। 1978 में Louise Joy Brown in vitro fertilization यानी आईवीएफ के माध्यम से दुनिया के पहले बच्चे का जन्म, पहला बच्चा थे, जो इंग्लैंड के मैनचेस्टर में हुए थे। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसे कोशिकाओं का प्रोटीन कारखाना कहा जाता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, राइबोसोम। राइबोसोम कोशिका के प्रोटीन कारखाने के कारखाने के रूप में जाना जाता है। राइबोसोम कोशिका के छोटे अंडाकार आकार के अंगक होते हैं जो प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक जीवों दोनों में मौजूद होते हैं। अगला प्रश्न है, पौधों में निम्नलिखित में से किसके परिवहन के लिए फ्लोएम उत्तरदायी है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, भोजन के परिवहन के लिए। नेक्स्ट है, प्याज और लहसुन की विशिष्ट तीखी गंध निम्न में से किस तत्व की उपस्थिति के कारण होती है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, गंधक, सल्फर के कारण। नेक्स्ट है, अस्थि मृदुता किस विटामिन की कमी से होती है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, विटामिन डी की कमी के कारण। और ये अक्सर क्या होता है कि पर्याप्त धूप न मिलने के कारण ऐसा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पायरिडॉक्सिन प्रतिपिंड यानी कि एंटीबॉडी के उत्पादन में सहायक करता है जो मौजूद होता है किसमें? तो यह मौजूद होता है ऑप्शन ई, क्योंकि विटामिन बी सिक्स जिसे पायरिडॉक्सिन भी कहा जाता है, यह भोजन में प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट से ऊर्जा का उपयोग और भंडारण में शरीर का मदद करता है। यह कुछ खास पदार्थों जैसे अनाज, बीन्स, सब्जियां, सैल्मन, खमीर, पनीर, यकृत, मांस, अंडे में पाया जाता है। तो ये सारे ऑप्शंस जो है वो सही है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ई, एक से अधिक। नेक्स्ट है, मानव के लिए पोटेशियम की औसत दैनिक आवश्यकता कितना होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ई, क्योंकि स्वस्थ वयस्क मनुष्यों के लिए पोटेशियम की पर्याप्त मात्रा 3400 मिलीग्राम प्रतिदिन और स्वस्थ वयस्क महिलाओं के लिए 2600 मिलीग्राम प्रतिदिन होता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा विटामिन सूर्य के प्रकाश के संपर्क में आने पर मानव द्वारा संश्लेषित किया जाता है? तो इसका राइट आंसर है option C, vitamin D. Next है, विटामिन के शरीर के किस अंग में बैक्टीरिया द्वारा संश्लेषित होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, बड़ी आंत में। नेक्स्ट, प्राणी शास्त्र का जनक किसे माना जाता है? तो इसे हम अरस्तु को माना जाता है। नेक्स्ट है, रंध्र मैग्नम यानी फोरामेन मैग्नम निम्न में से किसका हिस्सा है? तो यह हिस्सा है खोपड़ी का। फोरामेन मैग्नम का अर्थ होता है लैटिन में ग्रेट होल। मानव का कई मानव और कई अन्य जानवरों में खोपड़ी की पश्चकपाल हड्डी में फोरमेन मैग्नम एक बड़ा अंडाकार खुला भाग होता है और यह खोपड़ी को जगह पर रखने के लिए उत्तरदायी होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से प्रोकैरियोटिक कोशिका में उपस्थित नहीं रहता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, ऑप्शन ए झिल्लिका युक्त केंद्रक। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन पौधों के लिए आवश्यक सूक्ष्म पोषक तत्व नहीं है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ई, क्योंकि सूक्ष्म पोषक तत्व बोरॉन, जिंक, मैग्नीज, लोहा, तांबा, मोलिब्डेनम, क्लोरीन के रूप में परिभाषित सात आवश्यक पादप पोषक तत्व हैं। वे अधिकांश पौधे के सूखे वजन के कुल एक परसेंट से भी कम का गठन करते हैं। और मैक्रोन्यूट्रिएंट्स पादप की वृद्धि और पादप की समग्र स्थिति के लिए आवश्यक हैं। प्रमुख मैक्रोन्यूट्रिएंट्स नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम है, इसलिए विकल्प सी और डी यह दोनों सही है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ई। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी रक्त कोशिका प्रतिरक्षी उत्पादन में शामिल है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, बी लिम्बो लिम्फोसाइट्स। नेक्स्ट है, निम्न में से आ, कौन विभिन्न पर्यावरणीय समस्याओं के कारण उद्योगों के स्थान को निषेध या प्रतिबंध करता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, केंद्र सरकार। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित टाइगर रिजर्व में से क्रिटिकल टाइगर हैबिटेट के अंतर्गत सबसे बड़ा क्षेत्र कौन सा है? तो इसका राइट आंसर होगा option C, Nagarjuna Sagar Srisailam. Next है, स्वस्थानीय संरक्षण इन सीटू संरक्षण के क्या लाभ है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ई, क्योंकि अगर इसके लाभ की बात करें तो उपरोक्त सभी कथन जो है वो सही है। वनस्पति और जीव थोड़ा हस्तक्षेप के साथ प्राकृतिक आवास में रहते हैं, ये सारे ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है, छोटे घास के पौधों द्वारा पत्तियों के किनारों पर स्थित छिद्रों से बूंदों के रूप में पानी छोड़ना क्या कहलाता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, गुटेशन कहलाता है। नेक्स्ट, कौन सा राष्ट्रीय उद्यान पश्चिम बंगाल में स्थित नहीं है? तो बक्सा राष्ट्रीय उद्यान यह पश्चिम बंगाल में है, नेवरा घाटी राष्ट्रीय उद्यान यह भी पश्चिम बंगाल में है, जलपा जलदापाड़ा राष्ट्रीय उद्यान यह भी और सुंदरबन यह भी, यानी कि चारों के चारों जो है वो पश्चिम बंगाल में उपस्थित है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ई, एक से अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो इसका राइट आंसर होगा option D, South Button Island राष्ट्रीय उद्यान।
अगला प्रश्न है, ओरानस अलौकिक ग्रुप्स या पवित्र उपवन है कहाँ का? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए राजस्थान का। सॉरी राजस्थान का। राजस्थान में ओरानस, केंकरिया, जोगमाया ये पवित्र उपवन है। नेक्स्ट है, भूमंडलीय उष्मीकरण ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल का उच्चतम से निम्नतम तक सही क्रम ज्ञात करें। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, क्योंकि अगर एस एफ सिक्स की बात करें तो यह तेईस हजार नौ सौ भूमंडलीय उष्मीयकरण क्षमता होती है। पी एफ सी का पैंसठ सौ से बिरानवे सौ भूमंडलीय उष्मीकरण क्षमता होती है। सी एच फोर यानी मीथेन का इक्कीस भूमंडलीय उष्मीकरण क्षमता, सी ओ टू का एक भूमंडलीयकरण उष्मीकरण क्षमता एवं एन टू ओ का तीन सौ दस होता है। नेक्स्ट है, निम्न में से किस मूलक और उत्प्रेरक द्वारा ओजोन को नष्ट नहीं किया जा सकता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ई, क्योंकि उपयुक्त में से कोई नहीं, ये चारों ओजोन के लिए प्रबल अपक्षयी मूलक है। ठीक है, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म गलत है? अगर हम कॉप ट्वेंटी फाइव की बात करें तो मैड्रिड में, तो यह राइट है। कॉप थर्टीन जो है वो बाली में, यह सही है। कॉप ट्वेंटी वन पेरिस में, जहां तक मुझे याद है तो यह भी सही है। और कॉप ट्वेंटी फोर जो था वह कोटाबिस में हुआ था, लेकिन यहाँ आंसर है फीजी, तो यह गलत है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट, विश्व पर्यावरण और विकास आयोग रिपोर्ट हमारा साझा भविष्य प्रकाशित किया गया था, तो यह प्रकाशित किया गया था उन्नीस सौ सत्तासी में। नेक्स्ट, मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना कब शुरू की गई थी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, फरवरी 2015 में। नेक्स्ट है, हरित अर्थव्यवस्था ग्रीन इकोनॉमी की शुरुआत किनके द्वारा की गई थी? तो इसकी शुरुआत जो है वह रियो तथा जो ट्वेंटी शिखर सम्मेलन है उसके द्वारा की गई थी। हरित अर्थव्यवस्था वह अर्थव्यवस्था है जिसकी आय और रोजगार में वृद्धि सार्वजनिक और निजी निवेश द्वारा संचालित होती है और जो कार्बन उत्सर्जन और प्रदूषण को कम करती है, ऊर्जा और संसाधन दक्षता को बढ़ाती है तथा जैव विविधता और पारिस्थितिकी तंत्र सेवाओं के नुकसान को प्रस्तुत करती है। अगला प्रश्न है, ग्रीड गेम राजनीतिक लोकलुभावन आंदोलन को अक्सर किस नाम से जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, जंगल बचाओ आंदोलन।
यह झारखंड के सिंहभूम जिला ने उन्नीस में सरकार की वन नीति का विरोध किया। सरकार व्यावसायिक सागौन उगाना चाहते हैं। इसे हरित राजनीतिक लोक लुभावन आंदोलन के रूप में भी जाना जाता है। टिहरी बांध आंदोलन सुंदरलाल बहुगुणा के द्वारा, नर्मदा बचाओ अरुंधति रॉय और पिको आंदोलन उन्नीस सौ तिरासी पांडुरंग हेंगरे और बिश्नोई आंदोलन सत्रह सौ ईस्वी में ऋषि सोमबाजी के द्वारा नेतृत्व किया गया था। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय हरित अधिकरण की स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना 18 अक्टूबर 2010 में की गई थी। नेक्स्ट, पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसके द्वारा किया गया था? तो यह रेटर के द्वारा किया गया था अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में। नेक्स्ट है, गहन पारिस्थितिकी यानी कि डीप इकोलॉजी शब्द की पहली प्रयोग किसने की थी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए अर्नी नेस ने। सबसे स्थिर पारिस्थितिकी पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है? तो यह है समुद्री। समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र में पृथ्वी की सतह का 70 परसेंट हिस्सा तथा ग्रह के कुल जल का 97 परसेंट हिस्सा शामिल है। समुद्री जल में घुले हुए 85 परसेंट पदार्थ सोडियम और क्लोरीन होते हैं। यह सबसे बड़ा परितंत्र भी है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन मानव जनित बायोम का उदाहरण है? तो यह कृषि भूमि है। नेक्स्ट है, पारिस्थितिकी अस्थायी अर्थव्यवस्था है, यह किस आंदोलन का नारा था? तो यह चिपको आंदोलन का नारा था। फिर निम्न में से कौन से कथन गलत है? 22 मई को अंतर्राष्ट्रीय जैविक विविधता दिवस के रूप में मनाया जाता है, यह सही है। जैविक विविधता रेमंड एफ डैशमैन द्वारा प्रतिपादित किया जाता है, यह भी सही है, यह सही है। भूमध्य रेखा की ओर जैव विविधता घट जाती है, तो यह गलत है। और संरक्षित प्राकृतिक क्षेत्र बाह्य स्थान यानी संरक्षण का उदाहरण है, यह गलत है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ई, एक से अधिक। नेक्स्ट, भारत द्वारा जैव सुरक्षा पर कार्टाजेना प्रोटोकॉल की अभिपुष्टि किस वर्ष की गई थी? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए 2003। निम्नलिखित में से कौन हरित गृह गैस नहीं है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी प्रोपेन। हरित ग्रीन हाउस गैस के बारे अगर कहा जाए तो इसमें carbon dioxide, methane, ozone, nitrous oxide, जलवाष्प आदि जो हैं वो सम्मिलित हैं। नेक्स्ट है, भारत वन स्थिति रिपोर्ट के अनुसार प्रतिशतता की दृष्टि से सर्वाधिक वनावरण किस राज्य में है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, मिजोरम में। भौगोलिक क्षेत्र के संदर्भ में सबसे बड़ा वन प्रतिशत वाला देश कौन है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, गुयाना। वन प्रतिशतता में सबसे अधिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी ग्रह का फेफड़ा किसे कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, अमेजन वर्षावन को। यह पूरे विश्व का 20 परसेंट से अधिक ऑक्सीजन का उत्पादन अकेले करता है। भारत में बाघ के बारे में निम्न में से कौन से कथन सही है? 29 जुलाई को बाघ दिवस के रूप में मनाया जाता है, सही है। बाघ परियोजना उन्नीस सौ तिहत्तर में शुरू किया गया था। मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा संख्या में बाघ हैं, यह भी सही है। और कॉर्बेट टाइगर रिजर्व भारत में पहला टाइगर रिजर्व था, यह भी सही। तो कुल मिलाकर यह सभी सही है, तो option E is the right answer. Next, सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, उष्णकटिबंधीय वर्षावन में। नेक्स्ट है, ग्रीन हाउस प्रभाव के अंतर्गत वातावरण में निम्नलिखित में से कौन सा परिवर्तन होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड की संकेंद्रण बढ़ जाती है। नेक्स्ट, एजेंडा 21 किस क्षेत्र से संबंधित है? तो यह संबंधित है सतत विकास से, क्योंकि एजेंडा 21 सतत विकास पर संयुक्त राष्ट्र की एक गैर बाध्यकारी योजना है। यह 1992 में ब्राजील के रियो डी जेनेरियो में आयोजित पृथ्वी शिखर सम्मेलन के दौरान संयुक्त राष्ट्र द्वारा एजेंडा 21 कार्य योजना को मूर्त रूप दिया गया था। इसमें एक सौ बहत्तर देश शामिल हैं। नेक्स्ट, क्योटो प्रोटोकॉल संबंधित है, तो क्योटो प्रोटोकॉल संबंधित है ग्रीन हाउस उत्सर्जन को कम करने से। अगला है, धान के खेतों से उत्पन्न होने वाली गैस जो ग्लोबल वार्मिंग से संबंधित है, तो यह है मीथेन गैस। अगला प्रश्न है, ग्रीन मफलर किससे संबंधित है? तो यह संबंधित है ध्वनि प्रदूषण से। नेक्स्ट, राष्ट्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो यह स्थित है नागपुर में।
नेक्स्ट है, निम्न में से किस वर्ष पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित किया गया था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ई, क्योंकि पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी में पारित किया गया था। अगला प्रश्न है, जैव निम्नीकरण या बायोडिग्रेडेबल प्रदूषक होते हैं, तो यह होता है वहित मल या सीवेज। नेक्स्ट है, भारत में स्थापित होने वाला प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो यह है जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान। नेक्स्ट क्वेश्चन, कितने डेसिबल के ऊपर ध्वनि को स्तर को खतरनाक ध्वनि प्रदूषण माना जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, अस्सी डेसिबल। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार 45 डेसिबल की आवाज़ इंसानों के लिए सबसे अच्छी होती है। डब्ल्यू एच ओ ने 75 डेसिबल से ऊपर की आवाज़ को मानव स्वास्थ्य के लिए हानिकारक माना है। यद्यपि एक सामान्य मानव अधिकतम 130 डेसिबल की ध्वनि सुन सकता है। एक व्यक्ति अस्सी, अस्सी डेसिबल से अधिक की ध्वनि में बहरा हो सकता है और 150 डेसिबल की ध्वनि व्यक्ति को पागल भी कर सकती है। अगला प्रश्न है, अम्ल वर्षा मुख्यतः निम्न में से किस गैस के द्वारा होती है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड। नेक्स्ट है, ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में सबसे बड़ा योगदाता देश कौन सा है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, चाइना। नेक्स्ट है, ओजोन परत मुख्य रूप से स्थित है, तो यह समताप मंडल में स्थित है। अगला प्रश्न है, यूरो मानक किसके लिए डिजाइन किए गए हैं? तो यह डिजाइन किए गए हैं वाहनों से निकलने वाली हानिकारक गैसों को नियंत्रित करने के लिए। किसी जल में बीओडी की अधिकता क्या इंगित करती है? तो यह इंगित करती है सीवेज द्वारा प्रदूषित होना, जो भी नदी या फिर तालाब आदि ये सब है वो। नेक्स्ट है, पर्यावरण का अर्थ क्या होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ई, क्योंकि पर्यावरण उन सभी स्थितियों और प्रभावों का योग होता है जो जीवों के समूह के विकास और जीवन को प्रभावित करते हैं। पर्यावरण में वायु, जल और भूमि शामिल होते हैं। इसके साथ ही मानव, अन्य जानवरों, पौधों, सूक्ष्मजीवों और उनके गुणों के गतिशील रूप अंतर संबंध को भी इसके अंतर्गत शामिल किया जाता है। इसलिए सारे विकल्प सही है। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन जैव मंडल क्षेत्र नहीं है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, पेरियार।
निम्न में से कौन वैकल्पिक ऊर्जा का सबसे बड़ा भंडार है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी सौर ऊर्जा। निम्नलिखित में से कौन सा सतत विकास लक्ष्य भारत में 2030 तक सभी के लिए पानी की उपलब्धता और इसके अस्थायी प्रबंधन को सुनिश्चित करेगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए एसडीजी 6। अगला प्रश्न है, सतत कृषि विकास का अर्थ है? तो इसका अर्थ है भूमि का उपयोग करने के लिए ताकि इनका गुणवत्ता बरकरार रहे। तो सतत कृषि का मतलब वर्तमान या भविष्य की पीढ़ियों की जरूरतों को पूरा करने के लिए क्षमता से समझौता किए बिना समाज की वर्तमान खाद्य और अन्य कृषि आधारित जरूरतों को पूरा करने के लिए अस्थायी तरीके से खेती करना है। अगला प्रश्न है, अनुवांशिकी अभियांत्रिकी मूल्यांकन समिति का गठन किया गया है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 में। नेक्स्ट है, भारत ने भूमि क्षरण तटस्थता हासिल करने का लक्ष्य कब तक रखा है? तो यह रखा है वर्ष 2030 तक। फिर निम्न में से कौन से युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो अगर कार्टाजेना प्रोटोकॉल देखें तो यह जैव सुरक्षा से संबंधित है, यह सही सुमेलित है। स्टॉकहोम सम्मेलन यह स्थायी कार्बनिक प्रदूषक से संबंधित है, यह भी सही है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल तो यह ओजोन परत से संबंधित है, यही सही है। और क्योटो प्रोटोकॉल यह जलवायु परिवर्तन से संबंधित है, तो यह गलत है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट प्रश्न है, फसल बायोमास अवशेषों को जलाने से वातावरण में निम्न में से क्या मुक्त होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ई, क्योंकि ये सभी जो ओजोन, कार्बन मोनोऑक्साइड, मीथेन, ये सभी मुक्त होते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से किस वैज्ञानिक दल ने अंटार्कटिका के ऊपर सबसे पहले ओजोन छिद्र की खोज की थी? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, ब्रिटिश टीम। अगला प्रश्न है, मानव शरीर में औसतन कितने प्रतिशत ऑक्सीजन तत्व पाए जाते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए पैंसठ। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा एक वृक्क का कार्य नहीं करता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी एंटीबॉडी का उत्पादन। वृक्क मूत्र प्रणाली में आवश्यक है और इलेक्ट्रोलाइट्स के नियमन, अम्ल क्षार संतुलन के रख रखाव और रक्तचाप के नियमन जैसे होमोस्टैटिक कार्यों की भी सेवा करते हैं।
अगला प्रश्न है, ब्राइट रोग मानव शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? तो ब्राइट रोग प्रभावित करता है ऑप्शन ए, किडनी को। इसे यूरीमिया भी कहा जाता है और यह वृक्क को प्रभावित करता है। यह वृक्क के शरीर क्रिया विज्ञान को फ्यूज करता है, फलस्वरूप रक्त में यूरिया की मात्रा बढ़ जाती है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी होती है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, स्टेप्स, जो कि कान की हड्डी होती है। नेक्स्ट है, नुस्खा पिन प्राप्त होता है, तो यह प्राप्त होता है पोस्ता से। अगला प्रश्न है, उत्क्रांति का उत्परिवर्तन सिद्धांत म्यूटेशन थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन प्रतिपादित किया गया था किसके द्वारा? तो यह ह्यूगो डी व्रीस द्वारा प्रतिपादित किया गया था। अगला प्रश्न है, स्तन, स्तनधारी श्वसन करते हैं, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी, फेफड़े से। वायु में निम्नलिखित में से किस घटक की मात्रा श्वसन क्रिया, श्वसन की क्रिया, प्रक्रिया में परिवर्तित नहीं होती है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, नाइट्रोजन। वायु को अंदर लेने और छोड़ने की क्रिया या प्रक्रिया को श्वसन कहते हैं। यह एक चयापचय प्रक्रिया है जो सभी सजीवों के लिए आम है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन मलेरिया रोधी दवा है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ई, क्योंकि सभी विकल्प सही है, चारों ऑप्शन जो है वो मलेरिया रोधी दवा है। दिए गए विकल्प में से कपास का सबसे छोटा घटक बताएं, तो कपास का सबसे छोटा घटक है खनिज लवण। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन अंतःक्षेपण का उदाहरण है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ई, क्योंकि सल्फा ड्रग का आविष्कार, क्योंकि अंतःक्षेपण एक विशेष प्रकार का विसरण है जो तब होता है जब ठोस कोलाइड द्वारा जल का अवशोषण किया जाता है, जिससे आयतन में वृद्धि होती है। नेक्स्ट है, निम्न युग्मों में से कौन से सही नहीं है? तो इंसुलिन की बात करें तो इसके आविष्कारक बैटिंग, सल्फा ड्रग्स इसके आविष्कारक जो थे वो डग मंक ने किया है, तो यह गलत है।
और बाकी सारे जो हैं वो आ, विकल्प सही दिए गए हैं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, प्रोटीन के बारे में निम्न में से कौन से कथन सही है? तो प्रोटीन का इस्तेमाल सबसे पहले जे बर्जेलिए बर्जेलियस के द्वारा किया गया था, यह सही है। आ, उसके बाद हिस्टोन जटिल प्रोटीन है, यह गलत है। यह एक साधारण प्रोटीन एल्ब्यूमिन और ग्लोब्यूलिन है। आवश्यकता पड़ने पर यह शरीर को ऊर्जा प्रदान करते हैं, तो यह गलत है। फिर लगभग पंद्रह परसेंट शरीर प्रोटीन से बना होता है, यह लेकिन यहाँ लिखा है पैंतालीस परसेंट, तो यह भी गलत है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, केवल एक जो है वह सही है। नेक्स्ट है, आलू में ब्लैक हार्ट का कारक क्या होता है? तो इसका कारक होता है ऑक्सीजन की कमी। नेक्स्ट है कि कोलेस्ट्रॉल क्या होता है? तो कोलेस्ट्रॉल प्राणी वसा में पाया जाने वाला वसायुक्त अल्कोहल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो अगर हम बात करें लैक्टोज, तो लैक्टोज में खट्टा दूध दिया तो दूध में लैक्टोज नहीं बल्कि लैक्टिक अम्ल पाया जाता है। लैक्टोज एक दूध वाली शर्करा होती है। लैक्टिक अम्ल लैक्टोज में किण्वन द्वारा निर्मित होता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए लैक्टोज। बाकी सारे जो है वो सही सुमेलित हैं। नेक्स्ट है, मानव मूत्र का पीला रंग किस वर्णक के कारण होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी यूरोक्रोम। नेक्स्ट, संवेदनाहारी के रूप में उपयोग किए जाने वाला पदार्थ कौन सा है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ई, क्योंकि संवेदनाहारी या निश्चेतक पदार्थों का उपयोग मुख्य रूप से अनुभूति के को कम करने के लिए किया जाता है। विलियम मोर्टन ने पहली बार इसका प्रयोग अठारह सौ छियालीस में डाई एथिल ईथर के रूप में किया था। अगला प्रश्न है, मकड़ी का जाल निम्नलिखित में से किससे बना होता है? तो मकड़ी का जाल प्रोटीन से बना होता है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी रेयान संशोधित स्टार्च। यह सही सुमेलित नहीं है क्योंकि रेयान पुनर्जीवित सेल्यूलोज फाइबर से प्राप्त होता है और बाकी सारे सही सुमेलित है। नेक्स्ट है, इस तथ्य की खोज किसने की कि पौधों और पेड़ों में भी जीवन होता है? इसका राइट आंसर होगा option B J C Bose. Next है, पेपरमिंट में निम्न में से किस भाग में तेल का अधिकतम प्रतिशत पाया जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी पत्ता।
नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा हार्मोन पाचक रस के उत्पादन के लिए अग्नाशय को सक्रिय करता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, सेक्रेटिन। तो चलिए दोस्तों, आज का टेस्ट नंबर फोर हम लोगों ने प्रैक्टिस किया। उम्मीद करते हैं आप सभी इसमें अच्छे अच्छा किए होंगे। और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोज़ लाइक करें एवं अन्य सारे perfection IAS एवं एडुटेरिया के टेस्ट सीरीज का प्रैक्टिस करने के लिए आप हमारे प्लेलिस्ट में जा सकते हैं। धन्यवाद।